दोस्तो एक बार एक गरीव लड़का अपनी गल्फरेंट को लेके अपने घर आता है मतलब मतलब शादी तो बहुत दूर की बात है अब तो मैं तुम से कोई रिस्ता भी नहीं रखना चाहूंगी क्योंकि मुझे नहीं पता था तुम इतने गरीव हो इसलिए मुझे भूल जाना रुको आज तुम मेरे इन हालातों को देखके मुझे छोड़के जारी हो ना देखना एक दिन ऐसा वक्त लेके आऊंगा कि मैं आगे रहूंगा और तुम मेरे पीछे जाओ फिर वह लड़का दिन रात मेहनत मज़्दूरी करता है और अपने सपने बूरे करने की कोशिश में लग जाता है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है क्या बात करनी है ओ हेलो इतना घमन मत दिखाओ मैं तुमसे मिलने नहीं अपनी शादी का कार्ट देने आई हूँ और सुन तु ये खेती बाड़ी करके बड़ा घर क्या छोटी गाड़ी भी नहीं खरीत पाएगा और मेरे होने वाले पती को देख अब भी से गाड़ी में घुमा रहा है मुझे पहचाना अरे पहचानोगी कैसे पूरा बदल जो गया हूँ हाँ देखा मैंने तुमारा वो पती उस चोमू के लिए तुमने मुझे छोड़ा अरे मुझे देखो जो मैंने बादा किया था वो पूरा किया देख क्या रही हो वो गाड़ी मेरी ही है मैं ही चलाता हूँ उसे वैसे याद करो तुमने मुझे उस दिन क्या कहा था और सुन तुम ये खेती बाड़ी करके बड़ा घर क्या छोटी गाड़ी भी नहीं खरीद पाएगा क्या कहा था गाड़ी नहीं ले सकता घर नहीं बनवा सकता अरे जा के देखो मेरे गाओं में वो गर मैंने बनवा लिया जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा था क्योंकि मेरा कर तो छोटा था आज वो बड़ा हो चुका है ओ मैडम इधर देखो इधर कभी किसी इसमसान की अंब दो सरच होकाथ उसके पैसे कपड़ेया मकान से नहीं तोलनी चाहिए हमेशा उसका दिल थे लेकिन नहीं तो मेरे मेरा मकान देखना था मेरी गाडगे शुलका हूए बेखो न य wife-wee Meery मेरी ये कितनी बार बोलू ये गाड़ी मेरी है अरे औरे गाड़ी तुम्हारी तो खोलो वैसे भाईया आपने जो वादा किया था वो पूरा कर दिया याद करो याद देखना एक दिन ऐसा वक्त लेकर आउंगा कि मैं आगे रहूंगा और तुम मेरे पीछे सही में आप आगे और हम आपके पीछे प्राँ है प्राँ है झाल ऑे तो शेखना में आपके अगे लुड़के लेदे है जोता है यूबके लेदे है